श्रीयोग विदांत सेवा समिती भिलाई दुर्ग व यूवा सेवा संग के तत्पधान में संत श्री आशाराम बापू आश्रम बिलोदी दुर्ग में सामुईक श्राध का कारिक्रम सब्बन हुआ प्रतिवर्ष की भाती इस वर्ष भी बिलोदी आश्रम परिसर में गायतरी परिवार की विद्वान पंडित श्री अवस्ती जी के द्वारा तरपन कारक्रम विदी विधान से कराये गया साहमुईक श्राद में संबलित होने वाले श्रदालों को श्राद की विशेस महिमा भी बताई गई कि श्राद क्यों करना चाहिए श्राद से क्या लाब होता है श्री अवस्ती जी ने अपने मुखारबिन से बताया कि श्राद कारक्रम को हर मनुष्य को करना चाहिए शाद से रिशीगन पित्रगन सभी संतुष्ट रहते हैं वो संतुष्ट तो हम भी संतुष्ट रहते हैं या पुनित कारे हमारी भारती संस्कृती में पूरु से चली आ रही है तो हमारा भी करतवे बनता है तो ये करना चाहिए जो लोग अपने पित्रों का शाद नहीं करते उनके घर में कला हमिसा बना रहता है और जो लोग पूरे विधिविधान से शाद करते हैं उन्हें पित्रों और देवताओं का खुब आशिरवात प्राप्त होता है कारकम की समगरी वा भोजन प्रशादी समिती की ओर से प्रदान की गई थी